आज कई बड़ी कमपणियों और दुनिया भर में काम कर रही प्लास्टिक वेस्ट को रिसाइकल कर उसका निस्तारण करने वारी कमपणियों को सभुत तौर पर बुलाया आपको उतादे पूरी दुनिया में चल है प्लास्टिक विरोधिय अभ्यान का अध्यान करने के साथ उन कमपनियों से प्रोजेक्ट मंगवाए गए जो प्लास्टिक वेस्ट को रिसाइकल कर उनके दुस प्रभावों को पूरी तरह से नश्ट कर रही है तो आज जो एक्स्टेंडर्ड प्रोड्यूसर डिस्पॉंस्विलटी वर्क्शाप है यानि कि जो ब्रांड ओनर्स हैं जो प्रोड्यूस कर रहा है जो पैकिजिंग कर रहे हैं उन्हीं की रिस्पांसफिलिटी एक तै करेंगे कि वो स्वैम जो पैकेट्स जिसमें बनाते हैं वो बाइबैक करें और फिर से उन पैकेट्स को रिसाइकल करके फिर से अपनी उसमें लाएं ताकि कम से कम पॉलूशन पैदा हो और लोगों को जो जिस तरहे से दिक्कते हो रही वो दिक्कते ना हो प्रोदूशन की बजह से किसी एको भी कोई परिशानी होती है को ये Г第二 रोग होता है ये beshaidly होती है । बहुत दुखदाः ज़न ँननर्स यानि जो प्रड़क्स आता है उस प्रड़क्ट में पैकेजिंग में प्लास्ट मोबाइल उसमें भी बहुत सारा प्लास्टिक और इलेक्ट्रोनिक कच्रा होता है तो जब यह चीजें खराब हो जाती है तो इसको फेक दिया जाता है और फेकने के बाद यह कैसे प्रापरली डिस्पोजल इसका हो और कैसे रीसाइकल हो इस पर जो ब्रैंड ओनर होता है जैस पर कलेक्शन और डिस्पोजल वे ही करें और इस बीच सफाई के लिए सिपाहियों से चंदले निकाम ममला सामने आया है बड़ी ख़़वर मां आपको बता रहा है सफाई के लिए सिपाहियों से चंदले अगया है लगनोपुलिस का विवादित आप